हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले।
Gyan ki shakti चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हिंदी विषय में मैं संस्कृत दिग्दर्शिका के सुभाषित रत्नानी वाला पाठ पढ़ाने जा रही हूँ। इसका पहला श्लोक ही देखिए। भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम। भाषासु भाषाओं में मुख्य मधुरा मधुर दिव्य अलौकिक गीर्वाण भारती देवों की वाणी संस्कृत भाषा। तस्या उसका उस तस्या उसका ही मधुरम उससे भी मधुर काव्यम काव्य है। तस्मादपि उससे भी मधुर सुभाषितम उसके सुंदर वचन हैं। भाषाओं में मुख्य मधुर अलौकिक देवों की वाणी संस्कृत भाषा है, उससे भी मधुर उसका काव्य है और काव्य से भी मधुर उसके सुंदर वचन है। सुखार्थिने कुतो विद्या, कुतो विद्यार्थिने सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्या, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। सुखार्थी ने सुख चाहने वाले को कुतो कहाँ विद्या विद्या, कुतो कहाँ विद्यार्थी ने विद्या विद्यार्थी को सुखम सुख। तो सुखार्थी ने कुतो विद्या सुख चाहने वाले को विद्या की प्राप्ति कहाँ, कुतो विद्यार्थी ने सुखम और विद्या चाहने वाले को अर्थात विद्यार्थी को सुख की प्राप्ति कहाँ। सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, सुखार्थी सुख चाहने वाले को त्यजेत त्याग देनी चाहिए विद्याम विद्या को। तो सुख चाहने वाले को विद्या त्याग देनी चाहिए। त्यजेत में विधिलिंग लकार है। विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम अथवा विद्यार्थी विद्या विद्यार्थी को त्यजेत त्याग देना चाहिए सुखम सुख को, और विद्यार्थी को सुख को त्याग देना चाहिए। जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः स हेतु सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च।
जल बिंदु जल की बूंदों के निपातेन गिरने से, तृतीय विभक्ति है, क्रमशः धीरे धीरे पूर्यते भर जाता है घटे घड़ा। तो जल की एक एक बूंद गिरने से क्रमशः घड़ा भर जाता है। स हेतु उसी प्रकार से वही कारण है, सर्व विद्यानाम सब प्रकार की विद्याओं का, धर्मस्य च और धर्म का, धनस्य च और धन का। धर्मस्य और धनस्य में षष्ठी विभक्ति है। तो एक बार फिर इस श्लोक का अर्थ देखिए, जल की बूंदों के गिरने से धीरे धीरे घड़ा भर जाता है, उसी प्रकार सब प्रकार की विद्याओं का, धर्म का और धन के एकत्र करने से वही कारण है। इनके होने का, एकत्र होने का वही कारण है। काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम व्यसनेन च मूर्खाणाम निद्रया कलहेन वा। धीमताम यहाँ से लेंगे इसका अर्थ बुद्धिमान व्यक्तियों का। गच्छति बीत जाता है कालो समय, काव्य शास्त्र विनोदेन काव्य शास्त्र के पठन पाठन में। तो बुद्धिमान व्यक्तियों का समय काव्य शास्त्र के पठन पाठन में बीतता है। व्यसनेन बुरी आदतों में, च और मूर्खाणा मूर्खों का, निद्रिया सोने में, कलहेन झगड़ा करने में, वा अथवा। तो यहाँ से लेंगे इसका अर्थ मूर्ख और मूर्खों का, च मूर्खाणाम और मूर्खों का, कालो समय, व्यसनेन बुरी आदतों में, निद्रिया सोने में अथवा झगड़ा करने में गच्छति बीतता है। न चोरहार्यम न च राजहार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी, व्यय कृते वर्धत एवं नित्यम विद्याधनम सर्वधन प्रधानम। विद्या के विषय में बताया गया है इसमें कि न चोरहार्यम, न तो चोरहार्यम चोर चुरा सकता है, न और नहीं च और राजहार्यम राजा छीन सकता है, न मैंने नहीं, भ्रातृभाज्यम भाइयों में बांटी जा सकती है, न नहीं च और भारकारी बोझ स्वरूप है, व्यय खर्च करने से कृत्य वर्धत बढ़ती है, एवं नित्यम नित्य प्रतिदिन, विद्याधनम विद्या रूपी धन सर्वधन प्रधानम सभी धनों में श्रेष्ठ है। तो न तो चोर चुरा सकता है और ना ही राजा छीन सकता है, न भाइयों में बांटी जा सकती है और ना ही बोझ स्वरूप है। खर्च करने से नित्य प्रतिदिन बढ़ती जाती है, इसीलिए विद्याधन सभी धनों में श्रेष्ठ है। परोक्षे कार्यहंतारम प्रत्यक्षे प्रियवादिनम वर्जे तादृशम मित्रम विषकुंभम पयोमुखम।
पीछे से कार्यहंतारम कार्य को नष्ट करने वाला, प्रत्यक्ष सामने प्रियवादिनम प्रिय वचन बोलने वाले, वर्जित त्याग देना चाहिए तादृशम ऐसी उस मित्रम मित्र को। तो पीछे से कार्य को नष्ट करने वाले, सामने प्रिय वचन बोलने वाले मित्र को, ऐसी उस मित्र को त्याग देना चाहिए, जैसे कि पयोमुखम दूध लगे हुए मुख वाले विषकुंभम विष से भरे हुए घड़े को। तो जिस प्रकार मुख पर दूध लगे हुए विष से भरे घड़े को त्याग देते हैं। उदेति सविता ताम्र ताम्र अस्तमेति च संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता। उदेति सविता उदय होते हुए, सविता सूर्य, ताम्र लाल रंग का, ताम्र है एवं अस्तमेति च और अस्त होते समय भी लाल रंग का, संपत्तौ च और संपत्ति सुख में, विपत्तौ च और दुख में महता महान व्यक्ति एक रूपता एक समान होते हैं। तो सूर्य उदय होते समय लाल रंग का होता है और अस्त होते समय भी, भी लाल रंग का होता है। मैं इसी प्रकार महान व्यक्ति सुख और दुख में एक समान रहते हैं। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परेशान परिपीड़नाय खलस्य साधो विपरीत एतित ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। खलस्य शब्द पहराएगा तो विद्या विवादाय, खलस्य दुष्टों की, विद्या विवादाय विद्या विवाद के लिए, धनम मदाय धन अभिमान करने के लिए, शक्ति परेशान परिपीड़नाय और शक्ति परेशान दूसरों को परिपीड़नाय सताने के लिए होती है। साधो सज्जनों की विपरीत इसके विपरीत, विद्या ज्ञानाय विद्या ज्ञान के लिए, धनम दानाय धन दान करने के लिए, शक्ति परेशान च रक्षणाय और शक्ति दूसरों की रक्षा करने के लिए होती है। सहसा विदधित न क्रियाम अविवेक परम आपदम पदम व्रणते ही विमर्श्य कारणम गुण लुब्धा स्वमेव संपद है। सहसा अचानक विदित करना चाहिए न नहीं क्रियाम कार्य, अविवेक अज्ञानता परम श्रेष्ठ आपदम पदम विपत्तियों का स्थान है। व्रणते वर्ण करती हैं ही निश्चित रूप से विमृश्य कारणम सोच विचार कर कार्य करने वालों को, गुण लुब्धा गुण की लोभी स्वमेव संपद स्वयं ही संपत्तियां। तो अचानक कोई कार्य नहीं करना चाहिए क्योंकि अज्ञानता परम आपत्ति आपत्तियों का स्थान है, क्योंकि सोच विचार कर कार्य करने वाले के गुणों की लोभी संपत्तियां स्वयं ही उसका वर्ण करती हैं।
वज्रादपि कठोराणि मृदुनि कुसुमादपि लोकोत्तराणां चेतांसी कोनु विज्ञातुम अर्हति। वज्रादपि वज्र से भी कठोराणी कठोर, मृदुनि कोमल, कुसुमादपि फूलों से भी। लोकोत्तराणां असाधारण व्यक्तियों के चेतांसी हृदय को कोनु विज्ञातुम अर्हति, भला कौन जान सकता है। तो असाधारण व्यक्तियों के वज्र से भी कठोर और फूलों से भी कोमल हृदय को कौन जान सकता है। प्रीणति यह सुचरित ही पितरम सह पुत्रो। यद भर्तुरेव हितम इच्छति तत्र कलत्रम। तन्मित्र आपदि सुखे च समक्रियम यत एतत्त्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। प्रसन्न प्रणति प्रसन्न करता है यह जो सुचरित ही सुंदर आचरण से पितरम पिता को सह वह पुत्रो पुत्र है। यत जो भर्तुएव पति का ही एव ही आएगा, हितम इच्छति कल्याण चाहती है, तत् वही कलत्रम पत्नी है। तन्मित्र जो मित्र का आपदी विपत्ति में सुखे चे और सुख में समक्रियम यत समान रूप से रहता है, यत जो एतत्रम ये तीन जगती संसार में पुण्य कृतो पुण्यवान व्यक्तियों को ही लभंते प्राप्त होते हैं। तो जो सुंदर आचरण से पिता को प्रसन्न करता है वही पुत्र है, जो पति का ही कल्याण चाहती है वही पत्नी है, जो मित्र को सुख और दुख में समान रूप से रहता है वही मित्र है। यह तीनों संसार में पुण्यवान व्यक्ति को ही प्राप्त होते हैं।